Shivraj बोले-Sonia Gandhi ने चुनाव लड़ने से इनकार किया, backdoor से Rajya Sabha में आई पूर्व सीएम ने कहा, 2013 से अब तक कांग्रेस 50 चुनाव हारी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा आज मुंबई में समाप्त हो रही है। राहुल की यात्रा को लेकर MP के पूर्व सीएम Shivraj सिंह चौहान ने भोपाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राहुल Gandhi और कांग्रेस नेतृत्व पर हमला बोला। Shivraj ने कहा कि Sonia Gandhi ने Rajya Sabha में backdoor से एंट्री की है। जिस पार्टी के सर्वोच्च नेता का ही आत्मविश्वास हिल गया हो, उस पार्टी का क्या होगा, यह कल्पना की जा सकती है। Shivraj सिंह चौहान ने कहा कि 2014 से अब तक करीब 50 चुनाव कांग्रेस पार्टी ने हारे हैं। पूर्व सीएम ने राहुल Gandhi के नेतृत्व के दौरान कांग्रेस छोड़ने वाले बड़े नेताओं की सूची भी जारी की है। Shivraj सिंह चौहान ने कांग्रेस छोड़ने वाले पूर्व मुख्यमंत्रियों और नेताओं के नाम भी गिनाए। अपने आवास पर Shivraj सिंह चौहान ने कहा कि चुनाव का शंखनाद हो चुका है, पूरे देश में उत्साह का वातावरण है। चुनाव का ऐसा उत्साह मैंने पहले कभी नहीं देखा है। मैंने अभी देश के लगभग 10 राज्यों का दौरा किया है। दक्षिण सहित हर राज्य में अभूतपूर्व उत्साह है। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकप्रियता के शिखर पर हैं। वे ऐसे अद्भुत नेता हैं जो केवल चुनाव की नहीं सोचते, वे आज से ही दो की सोच रहे हैं। विकसित भारत का निर्माण उनका संकल्प और गारंटी दोनों हैं। जनता को ये विश्वास है कि वो इसको पूरा करेंगे ही, क्योंकि मोदी जी की गारंटी पूरी होने की गारंटी है। भाजपा चमकता सूर्य और कांग्रेस डूबता जहाज। पूर्व सीएम ने कहा कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से तैयार है, भाजपा प्रखरता से चमकता हुआ सूर्य है, तो वहीं कांग्रेस डूबता हुआ जहाज है। कांग्रेस में ना तो दिशा है ना दृष्टि है, इसीलिए कांग्रेस की दशा भी बहुत खराब हो रही है। सेनापति खुद भ्रमित है, कई जगह से सेना गायब है। अब की बार 400 पार, यह बीजेपी का नारा नहीं, जनता की उद्घोषणा है।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi.